इस लेक्चर के अंदर जो अभी स्टार्ट होने वाला है, हम दो इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने वाले हैं। मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया कि errors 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 errors, और मैंने बताया कि दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है दिल, और शायर इस शेर में दिल जो है वो एक रिसर्चर को या एक साइंटिस्ट को या उस बंदे को बोल रहा है जिसने डेटा कलेक्ट किया। अब उसने कर लिया गलतियाँ, किसी ने तो पकड़नी है ना वो गलतियाँ, कहाँ से आई ये गलतियाँ, कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये लोग, जैसे वो अरशद वारसी कहता है। अब यही चीज़ एक स्टेटिस्टिशियन की होती है कि गलतियों को पकड़ना, पकड़ना ही नहीं, पकड़ के सुधारना, और बार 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 बार, मैं जितनी दफ़ा बोलूँ बार बार उतना कम है, चेक करना कि गलतियाँ कहाँ पे थीं, किसने की थी ये गलतियाँ, कहाँ से आई ये गलतियाँ। Let's dive into it और दो मेजर कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, reliability एंड validity. ये दो क्या चीज़ें होती हैं। सो, सबसे पहले हम देखेंगे कि reliability क्या होती है। आपको भी जैसे ये लफ्ज़ बता रहा है कि reliability यानी कि किसी चीज़ का रिलायबल होना। रिलायबल का मतलब ये है कि वो जो क्लेम कर रहे हैं वो ठीक है, बेसिकली क्लेम इज ट्रू, ठीक है। अगर किसी चीज़ का क्लेम ट्रू है तो वो रिलायबल है। अब क्लेम ट्रू है इसका मतलब क्या हुआ कि आप अगर आईफोन लेते हैं और वो कहते हैं कि जी वाटर प्रूफ है ये अप टू that height, ठीक है। अब आप कहेंगे ठीक है वाटर प्रूफ है, लेकिन जो बंदा आईफोन ले लेता वो कभी पानी में डुबोता नहीं है, उनको भी पता है इस बात का। बट अगर आप उनका क्लेम चेक करना चाहें, आप एक पानी का ग्लास लें या जग लें, उसके अंदर आईफोन डाल के चेक कर लें। समझ आई बात की? यानी कि जो क्लेम है वो आप चेक करने बैठ जाएं, उसको बोलते हैं कि वाकई ये रिलायबल लोग हैं। अगर वो कहें कि ये बहुत स्ट्रांग है, टूटेगा नहीं, आपको पता है कि ये फलां हाइट से आप नीचे गिरा के देख लें, टूट रहा है कि नहीं टूट रहा। So these kind of things जो एक चीज़ के क्लेम को पूरा उतरने में हेल्प करती हैं, वही उस एक चीज़ को रिलायबल बनाती हैं। अगर हम डेटा की तरफ बात करें तो डेटा में जो क्लेम है, यानी कि अगर मैं कोई डेटा कलेक्ट करके आपके सामने लेके आता हूँ, क्या वो डेटा रिलायबल है? अगर वो डेटा रिलायबल है तो इसी चीज़ को हम reliability बोलते हैं डेटा की। reliability यानी कि जो डेटा बता रहा है वो रिलायबल है। से फॉर एग्जांपल मैंने अपनी क्लास का डेटा इकट्ठा किया, यहाँ पे मैंने रखे जी सारी के डे हाइट एंड वेट। अब यहाँ पे जितने हाइट और यहाँ पे जितनी वेट रखे हैं, अगर मैं इसको कंफर्म करना चाहूँ, मैं आपको ईमेल करके बाद में पूछ सकता हूँ कि हाँ जी बताएं आपकी हाइट और वेट कितनी है, और फिर मैं उसको कोलैबोरेट कर सकता हूँ कि ठीक है जो आपने ऐड की थी सेम वही आ रही है। सो reliability इस तरीके से हम चेक कर सकते हैं। अब reliability की डेफिनेशन पहले मैं आपको दिखाता हूँ, फिर हम आगे मूव करते हैं कि reliability होती क्या है बेसिकली, और डेफिनेशन को बाकायदा मैं लिखूंगा। Reliability, reliability refers, refers to the consistency of measure, to the consistency of measures. जो आपने चीज़ें मेजर की हैं, क्या वो जब दोबारा वैसे ही मेजर की जाएं उन्हीं कंडीशंस में रहते हुए वो सेम आ रही हैं, ठीक है। और इसी चीज़ को reliability की जो मेन चीज़ है वो यही है कि अगर आप दोबारा से उस चीज़ को मेजर करें, इसको मैं बोलता हूँ आ रिलायबल टूल, जो टूल है रिलायबल और मेथड, यानी कि जो हमने काम जिस तरीके से किसी को मेजर किया है, अगर मैंने वेट मेजर किया तो वेइंग बैलेंस, अगर मैंने हाइट मेजर किया है जो तो वो जो फीता, फीता मेरे पास है या इंच टेप जिसे बोलते हैं, या जो मेजरमेंट के लिए हमारे पास कोई भी इंस्ट्रूमेंट है उसको यूज़ किया है, वो क्या बार बार अगर मैं दोबारा से वेट और हाइट मेजर करता हूँ तो सेम रिजल्ट देते हैं। इस चीज़ को बोला जाता है रिलायबल। यानी कि एक ऐसा टूल और मेथड रिलायबल तब होगा when it yields, yields the same results, same results under consistent condition. यानी कि जिस कंडीशन में मैंने पहले इन चीज़ों को परफॉर्म किया था उसी कंडीशन के अंदर दोबारा से करना है। मिसाल के तौर पे अगर मैंने वेट किया अपना, पहले मैं कोई और शूज़ पहन के और कपड़े अच्छे खासे हैवी पहन के अपना वेट कर रहा हूँ, ठीक है, वेट यानी कि अपना वेट इंतज़ार नहीं, वेट वज़न, वज़न की बात कर रहा हूँ, और मेरा वज़न आया सत्तर किलो। अब उन्हीं शूज़ और उन्हीं जूतों और उन्हीं सारी चीज़ों को पहन के दोबारा से अगर मैं वेट करता हूँ फिर सत्तर आता है या वही आता है जो पहले आया था, या थोड़ा प्लस माइनस भी होता है, इस चीज़ को बोलते हैं रिलायबल है कि ये चीज़ रिलायबल है, बहुत बड़ा फ़र्क ना हो, not a lot of difference, ठीक है, बहुत बड़ा फ़र्क नहीं होना चाहिए। तो ये चीज़ जो है ये बेसिकली हमें reliability की तरफ लेके जाती है, ठीक है। और अगर आपका कोई टूल या मेथड रिलायबल है, इसका मतलब है कि वो बिल्कुल अच्छे रिजल्ट दे रहा है और वो रिजल्ट जो है हम बार-बार मेजर करें तो सेम ही आ रहे हैं। अब एक और टर्म reliability के साथ बड़ी यूज़ होती है जिसको बोला जाता है validity. validity यानी कि किसी चीज़ का वैलिड होना। वैलिड होने से क्या मुराद है? रिलायबल का मतलब था कि अगर सेम चीज़ बार-बार की जाए तो वही रिजल्ट दे जो फर्स्ट टाइम में दिए थे, ठीक है। मिसाल के तौर पे मैं एक एक्सपेरिमेंट करता हूँ, डिस्प्रिन खाने से मेरी सरदर्द ठीक हो रही है, ठीक है, क्या मेरी सरदर्द कल को भी ठीक होगी? अगर अल्लाह ना करे कल को भी हो रही है, अगले दिन, अगले दिन, अगले दिन जब भी मैं डिस्प्रिन खाऊं क्या मेरी सरदर्द ठीक हो रही है? अगर हो रही है तो डिस्प्रिन जो है ये एक रिलायबल मेडिसिन है, I can rely on Disprin on some time अगर सर में दर्द हो रही है, तो ये होती है reliability. अब validity क्या है? Validity on the other hands refer to the accuracy of measure, ठीक है। अब हम देखते हैं कि validity किस तरीके से मैटर करती है और वैलिड किसी चीज़ का होना क्यों ज़रूरी है। जस्ट अ मिनट, मैं यहाँ पे validity लिखता हूँ, validity.
यानी कि किसी चीज़ का वैलिड होना, वैलिड। पहले था रिलायबल होना, यहाँ पे वैलिड होना। वैलिड का मतलब ये होता है कि एक्यूरेट होना, ठीक है। अब जो चीज़ एक्यूरेट है, अगर मेरा जो वेइंग बैलेंस है सत्तर जो बता रहा है और ओरिजिनल भी सत्तर है, देन इट्स फाइन, यानी कि इसमें कोई सिस्टमैटिक एरर नहीं है, वो मुझे एक्यूरेट बता रहा है मेरी सारी चारी जो डेटा है। मिसाल के तौर पे मैंने वेइंग बैलेंस पे वेट किया, ठीक है, और इसने मुझे बताया सत्तर के जी, और फिर मैंने एक नॉन वेट को वन के जी वाले को ऊपर रखा, उसका इसने वन के जी बताया। इसका मतलब है कि ये एक वैलिड टूल या मेथड है टू मेजर समथिंग, ठीक है। अब इसी की और बात करते हैं, validity जो है वो किस चीज़ को रेफर करती है, इसकी डेफिनेशन देखते हैं। और validity की डेफिनेशन ये है कि validity, validity क्या करती है, refers to the accuracy of measure. ये होती है एक्यूरेसी ऑफ मेजर। जो आपने मेजरमेंट ली है स्केल्स ऑफ मेजरमेंट के ऊपर, वो एक्यूरेट हो, ठीक है। उस एक्यूरेसी को हम validity बोलते हैं कि ये वाला जो टूल है या मेजर है ये एक्यूरेटली अगर रिफ्लेक्ट कर रही है कॉन्सेप्ट्स जो हमने पहले देखा है, क्या ये वही चीज़ बता रही है जो ओरिजिनली है, तो इसको बोलते हैं कि ये वैलिड मेथड है। एक मिसाल मैं आपको देता हूँ, अगर क्लास के अंदर मैं आपसे पूछूं आपके जेंडर, जेंडर का कि आप मेल हैं या फीमेल हैं, और आप चैट के अंदर कुछ लोग लिख देते हैं मेल, कुछ लोग लिख देते हैं फीमेल, ठीक है, और उस चीज़ को अगर मैंने वैलिड करना हो, मैं आपको कहता हूँ आ जाओ भाई जूम में, जूम की मीटिंग के अंदर मैं आपकी आवाज़ सुन के या आपकी तरफ देख के कैमरा ऑन करवा के देख सकता हूँ कि क्या जो आपने बोला वो सच था। अगर वो सच हुआ तो वी कैन से कि ये वाला जो मेजर मैंने पहले रखी थी वो वैलिड है। I can actually rely on you guys क्योंकि आप मुझे वैलिड इनपुट दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया validity कैसे मैटर करती है और reliability कैसे मैटर करती है। ये reliability एंड validity ये क्यों ज़रूरी है, रीज़न क्या है इन दोनों चीज़ों को देखने की। इसके लिए जो मेरे पास data scientist होने के नाते जो पॉइंट्स है वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आपका डेटा रिलायबल है और वो वैलिड भी है, अगर ये दो खसूसियात हैं आपके डेटा के अंदर, डेटा क्या है, डेटा असल में मेजर्स हैं जो आपने ली हैं। मेजर्स कहाँ से ली हैं, अब आपको मैं सारी पीछे स्टोरी बताता हूँ। लेवल्स ऑफ मेजरमेंट्स की बेस पे या स्केल्स ऑफ मेजरमेंट की बेस पे, ठीक है। और आपके पास चार किस्म के जो हैं वो स्केल्स हैं जो मैंने आपको बताया था, नॉमिनल, ऑर्डिनल, interval and ratio. ये जो चार किस्म के स्केल्स हैं इनके ऊपर आपका डेटा है सारा। डेटा मेजर्स होती हैं और मेजर्स अगर रिलायबल एंड वैलिड हैं then you can do these kind of things. Number one, एक पॉइंट आप याद रखें जो सारी दुनिया जिस चीज़ के पीछे पड़ी हुई है, that is data is new oil. जिस कंट्री या जिस स्टेट या जिस कंपनी के पास डेटा है ना, वो डेटा कोई भी हो सकता है। ज़ाहिर बात है डेटा कलेक्ट करने के लिए अच्छे खासे पैसे लगते हैं। डेटा जिसके पास है ना वो दुनिया में आगे राज कर रहा है। अब अमेरिका देख लें, इतना डेटा उन्होंने हमसे कलेक्ट कर लिया हुआ है, Facebook, Google, Amazon, there are many other things जो अमेरिकन कंपनीज के अंडर हैं। ऑब्वियसली अगर अमेरिकन कंपनीज के अंडर हैं तो उनकी स्टेट के पास हैं। तो आप ये देखें कि डेटा उनके पास इतना है, वो कुछ भी हमसे करवा सकते हैं। एक मिसाल मैं आपको देता हूँ, आपको प्रिसीजन एडवर्टीजमेंट हो रही है ना अभी, जो चीज़ आप सर्च करें वही एडवर्टीजमेंट के तौर पे आ रही है, और कंपनीज इनको लाखों डॉलर्स पे करती हैं कि आप हमारी ही एडवर्टीजमेंट इनको दिखाएं जिनको चाहिए। So data is new oil. अगर डेटा आपका वैलिड और रिलायबल है, इसका मतलब ये है कि आपका डेटा ट्रस्ट वर्दी है। ट्रस्ट वर्दी। आपको भी पता है कि फेसबुक और यूट्यूब या गूगल के ऊपर जो आपको एड्स आती हैं वो आपसे रिलेटेड ही आती हैं। तो जितने भी कंपनीज हैं उनको क्लियर है कि इनका डेटा ट्रस्ट वर्दी है, क्योंकि दे नो कि हमारे साथ अगर ऐसा हो रहा है तो सबके साथ ऐसा हो रहा होगा। जो चीज़ वो सर्च करते हैं वही उनके पास आ रही है, so we can invest on that. दूसरी चीज़, आप साउंड डिसीजंस ले सकते हैं इसकी बेस पे। मिसाल के तौर पे आपने देखा होगा कि पॉलिटिकल इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा रखता है आपके सोशल मीडिया पोस्ट जो हैं वो। अगर आप सोशल मीडिया पे आपकी टीम एक्टिव है किसी भी कंट्री के पॉलिटिकल पार्टीज़ की, so you can have an idea कि वो साउंड डिसीजंस ले सकते हैं कि किस सिटी के अंदर उन्होंने धरना लगाना है या कोई जलसा करना है या whatever they want to do, क्या उनके पीछे अवाम आएगी कि बेइज्जती होगी। जैसे आपको पता है कि अक्सर औकात क्रिकेट टीम के कैप्टन जो हैं वो, अ, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और सिर्फ दो रिपोर्टर आए होते हैं, ठीक है। अक्सर औकात वो कोई और क्रिकेट की टीम का कैप्टन होता है, जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो सैकड़ों रिपोर्टर्स आए होते हैं। So these kind of things actually can help you to take sound decisions कि कब, कैसे और कहाँ पे मैंने कोई इवेंट करवाना है, ठीक है, और क्या उसकी आउटपुट होगी। Third one is ethical research, ठीक है। एथिकल रिसर्च ये है कि आपको स्टैंडर्ड ऑफ एथिक्स के अंदर रह के काम करना है। यूरोप के अंदर एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जब भी कभी आप रिसर्च की बात करते हैं यूरोप के अंदर और आपकी रिसर्च में कोई IT का काम है, एआई का काम है, मशीन लर्निंग का काम है, डेटा के रिलेटेड काम है और ह्यूमन डेटा के रिलेटेड काम है, आपको कई फॉर्म्स फिल करने पड़ते हैं कि आप ये डेटा लीक नहीं करेंगे, किसी कंपनी पे नहीं देंगे, वन ड्राइव पे नहीं अपलोड करेंगे, गूगल ड्राइव पे नहीं अपलोड करेंगे, यूनिवर्सिटी के अंदर रहेगा, ये ये हमारी पॉलिसीज़ हैं, you can not share this with anyone.
सो ये जो स्टेट्स हैं इन्होंने ये रूल्स इसी वजह से बनाए हैं ताकि आपको पता चले कि ये जो आप मेजर्स लेंगे ना इस रिसर्च में, ये नहीं है कि ਫੜ ਕੇ ईमेल की ਹੋਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ। You can not do that, you can not email that data to somebody, और अगर आप करेंगे तो ये क्राइम है यहाँ पे, ठीक है। So be actually I would say aware of these things, और आपको पता होना चाहिए कि कैसे ये मैटर करती हैं। अब आगे जो नंबर फोर है, effective solutions. Number four is effective solutions. मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ बड़ी आला किस्म की। आपको भी पता है कि इस वक्त जो है पाकिस्तान से काफ़ी लोग जो हैं वो पाकिस्तान से बाहर जाने की ट्राइयों में लगे हुए हैं, लगे हुए हैं ना पाकिस्तान से बाहर जाने की ट्राइयों में। अब आप खुद बताएं, एक हमारे डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर ज़ीशान हसन उस्मानी साहब, जो data scientist हैं, वो यूएस के यूएस बेस्ड हैं लेकिन हैं पाकिस्तानी। उन्होंने रिसेंटली एक सीरीज स्टार्ट की है, चलो चलो फलां कंट्री का नाम लेके चलो चलो जर्मनी चलो, चलो चलो कनाडा चलो, चलो चलो टर्की चलो, चलो चलो सऊदीया चलो, चलो चलो दुबई चलो, इस तरह की उन्होंने सीरीज़ लगाई। अब उनको पता है, वो एक data scientist है और उनकी सोच को सलाम है, उनको पता था कि इस वक्त हर बंदा पाकिस्तान से बाहर जाने के चक्करों में है, due to crisis, due to economic crisis, due to this all things, political differentiations. मेरे पास वर्ड्स कम पड़ रहे हैं, मैं इन चीज़ों को डिफाइन नहीं कर पा रहा, but on the other side उनकी इस स्ट्रेटजी के ऊपर आपने देखा होगा कि माशाल्लाह से वन मिलियन प्लस व्यूज़ उनके क्रॉस हो गए उनके चैनल के ऊपर। So these kinds of solutions जो अवाम को चाहिए, अगर आप वो प्रोवाइड करते हैं बेस्ड ऑन द डेटा, तो आप बेसिकली एक बड़ी नीश को ग्रैब कर सकते हैं। और अगर यही काम आप बिजनेस में करें और बिजनेस की बेस पे आप लोगों को बताएं कि क्या चीज़ कहाँ पे चाहिए, you can actually have a bigger impact than those people जिनको नॉलेज ही नहीं है डेटा की। सो, ये चार चीज़ें, अगर आपका डेटा ही गलत होता, मिसाल के तौर पे अगर उन्हें पता ही ना होता कि ये पाकिस्तान से लोग बाहर जा रहे हैं, वो अगर ये सोचते, एक डेटा गलत की मिसाल देता हूँ कि पाकिस्तान में लोग जॉब करने आ रहे हैं, तो वो ये बताते हैं इंडियंस को या बंगालियों को या जो डिफरेंट हमारे नेबर्स हैं उनको बताते हैं कि पाकिस्तान आओ, क्यों? पाकिस्तान में लोग आ रहे हैं, तो वो फॉल्स डेटा होता, सारी की सारी सीरीज ज़ाया होती। So these kind of things matter a lot in decision making, in launching a product, in launching an IT product. कोई भी कोई प्रोडक्ट है उसके पीछे पूरी मार्केट रिसर्च होती है और वो मेजर कैसे करते हैं और चीज़ों को वैलिड और रिलायबल कैसे बनाते हैं वो मैंने आपको बता दिया। Type one error, type two error को रिमूव करके, आपकी जो रैंडमाइजेशन है उसको मिनिमाइज करके, रैंडम एरर को एंड देन सिस्टमेटिक एरर को रिमूव करके। These are few things which makes your data reliable and valid. Hopefully आपको ये लेक्चर जो है ये पसंद आया होगा। लाइक कर दें, कर दें लाइक, एल आई के ई, वो जो थम्स अप का बटन है उसे दबा दें। सेकेंडली वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, और जो हमारी statistics की सीरीज़ चल रही है इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसको आप लिंक पे क्लिक करके चेक कर लें, हमारे सारे के सारे लेक्चर्स वहाँ पे अपलोड हो रहे हैं। ठीक है जी।